उनका स्वागत है। Tasleem Rehmani है, मुस्लिम चिंतक, सुशील पंडित मेरे साथ जुड़ेंगे, जाने माने राजनीतिक विश्लेषक हैं, मनोजीत मंडल हैं मेरे साथ राजनीतिक विश्लेषक, टीएमसी के साथी भी हैं, अब्दुल रजाक साहब हैं मुस्लिम चिंतक, उनका भी स्वागत है, जेडीएस के प्रवक्ता भी हैं। आप तमाम लोगों का स्वागत है। मैं इस बहस को ओपन करता हूं और पहला सवाल Gaurav Bhatia आप ही से पूछता हूं। 50 सेकंड में मुझे बताइए, क्या NRC एक धर्म विशेष को टारगेट करने के लिए है? क्योंकि टीएमसी, लेफ्ट, कांग्रेस, असदुद्दीन ओवैसी एक भाषा में बोल रहे हैं ये मुसलमानों को टारगेट करने के लिए। जवाब दीजिए Gaurav Bhatia. गौरव, आवाज आ रही है आपको मेरी?
अमीश जी, आप सुन पा रहे हैं मुझे?
मेरा सवाल बहुत सीधा है, 50 सेकंड में जवाब दीजिए। क्या NRC मुसलमानों को टारगेट करने के लिए है?
बिल्कुल। मैं
राहुल गांधी से लेकर ओवैसी, ओवैसी से लेकर mamata banerjee, mamata banerjee से लेकर लेफ्ट, सभी एक बात कह रहे हैं, एक जुबान में बोल रहे हैं। Gaurav Bhatia.
अमीश जी देखिए, सबसे सबसे पहले तो जब amit shah जी को कोई भारतीय नागरिक सुनता है तो कहीं ना कहीं बड़ा गौरवान्वित महसूस करता है। और उन्होंने कितनी बखूबी एक बात कही कि हम लोग एक शरणार्थी को बाहर जाने नहीं देंगे और जो घुसपैठिए आए हैं उनको चुन चुन के ढूंढेंगे और उनको देश से बाहर निकालेंगे। अब सवाल यह है कि जब यह राष्ट्र सुरक्षा का मामला है तो जो पार्टियां मौलानाओं से चलाई रही, चलाई, चली रही हैं, वो क्यों इस बात से पीड़ा उठा रही हैं कि आज देश का गृह मंत्री वो कर रहा है जो सर्वोच्च न्यायालय की निगरानी में हो रहा है। सर्वोच्च न्यायालय ने अमीश जी एक दशक पहले ये बात कही, बल्कि 14 साल पहले ये बात कही कि आप NRC लागू करिए, लेकिन जो सांप्रदायिक पार्टी थी वो इसलिए नहीं लागू कर रही थी कि उनको लगता था कि ये जो लोग घुसपैठिए हैं।
Gaurav Bhatia, आपको लगभग लगभग एक मिनट हो गया, मुझे उम्मीद थी आप मेरे सवाल का जवाब देंगे। क्या ये मुसलमानों को टारगेट करने के लिए? मेरा सवाल बड़ा टारगेटेड है, मैं इधर उधर जाता नहीं हूं अपने सवाल में, ये मेरा सवाल है।
मैं बता, मैं बिल्कुल स्पष्ट उत्तर दे, मैं बिल्कुल स्पष्ट उत्तर, धन्यवाद।
मैं फिर आपको 30 सेकंड देता हूं Gaurav Bhatia, अगर आप इस पर जवाब दे पाए तो।
बिल्कुल, मैं बिल्कुल स्पष्ट कर रहा हूं, इसका मुस्लिम होने या ना होने से कोई लेना देना नहीं है।
जी।
NRC सर्वोच्च न्यायालय की निगरानी में लागू हो रहा है। और हां, ये तथ्य जरूर है कि जो घुसपैठिए आए हैं वो ज्यादातर मुसलमान हैं, क्योंकि वो ऐसे देश से आए हैं जहां मुस्लिम बहुल्य इलाके हैं।
ठीक है,
तो हमें इसमें मुस्लिम हिंदू क्यों देखना है? जो घुसपैठिए यहां अवैध रूप से रह रहे हैं उनको वापस भेजा जाएगा, यही देश का कानून है।
वाजिब बात आपकी, ठीक है। वो घुसपैठिए हैं, कोई पाकिस्तान से आया है तो कोई बांग्लादेश से, अधिकतर बांग्लादेश से आए हैं। मैं सीधा रुख करता हूं, मेरे साथ Tasleem Rehmani भी हैं। Tasleem Rehmani, अब मैं आपका रुख करता हूं और बहुत सटीक सवाल आपसे मैं पूछता हूं। मेरा बड़ा पॉइंटेड सवाल आपसे यह है, क्या आप लोग आ, समझ नहीं पा रहे बीजेपी क्या करना चाह रही है, या फिर आप देश को कुछ और समझाना चाहते हैं? क्योंकि अभी स्पष्ट करा Gaurav Bhatia ने कि मुसलमान टारगेट नहीं है, लेकिन जो घुसपैठिए अगर मुसलमान आए तो उन्हीं को बाहर निकालेंगे ना।
देखिए अमीश जी, भारत पे इस वक्त बलात्कारी साधुओं को संरक्षण देने वाली पार्टी की सरकार है और ये सरकार जाहिर है कि चूंकि साधुओं, बलात्कारी साधुओं को संरक्षण देती है तो इसकी जो मानसिकता है, इसकी मानसिकता में खाली हिंदू और मुसलमान ही रह सकता है, कोई देश हित इसकी
नहीं, आप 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 नहीं नहीं देखिए
होंगे
इसमें हो
Tasleem Rehmani,
आपकी पार्टी के लोग, तमीज से बात करिए, तमीज से बात करिए।
नहीं सकता। इसलिए जी घुसपैठियों की तारीफ भी अपने आप बनाते हैं और शरणार्थियों की तारीफ भी अपने आप बनाते हैं।
साधु त्याग की प्रतिमूर्ति है।
एक सेकंड में आपको मौका दूंगा संगीत रागी।
नहीं अमीश जी, डिबेट यहां पे अगर इस तरह की भाषा का इस्तेमाल होगा तो हम यहां पे चर्चा नहीं करेंगे या ये माफी मांगे।
ये दोनों तारीफ अपने आप तय कर लेते हैं। क्यों घुसपैठिया कौन होता है और शरणार्थी कौन होता है, इस पे एक इंटरनेशनल कन्वेंशन है।
अरे छोड़िए, आपकी पार्टी में होंगे बलात्कारी, उन बलात्कारियों को समझाइए गुंडागर्दी जो करते हैं।
क्या कह रहे हैं?
साधुओं के लिए आपने अपशब्द कैसे कहे?
नहीं नहीं, Tasleem Rehmani, Tasleem
नहीं Tasleem Rehmani, थोड़ा ऑब्जेक्शनेबल ये था।
साधु समाज की
Rehmani, Tasleem Rehmani,
तस्लीम ने एक सेकंड Gaurav Bhatia, आपकी ऑब्जेक्शन जायज है Gaurav Bhatia.
रीढ़ है।
नहीं, आपने बोला कि साधु बलात्कारी, मेरा निवेदन आपसे यह है कि अगर किसी पे आरोप है तो आप उसका नाम लेके उसकी बात करिए, लेकिन आप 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 सारे साधुओं
मौलाना, मौलाना क्या होते हैं? मौलाना नहीं, मौलाना, मौलाना, मौलाना के लिए
नहीं, चिन्मयानंद कौन है, बापू आसाराम कौन है, ये राम रहीम कौन है?
को बलात्कारी नहीं कह सकते, ये ऑब्जेक्शनेबल है। ये एक धर्म पे का,
बलात्कारी है क्या?
नहीं, आप मौलानाओं की पार्टी का शब्द
अरे
ऐसी बातें
इस्तेमाल कर सकते हैं जबकि
छोड़िए तो मौलानाओं का नाम
नहीं नहीं,
वो मौलानाओं
ले, उन
एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड
की पार्टी नहीं है।
मदरसों में जो
मैं तो चुपचाप
संगीत रागी अपनी टर्न का वेट करिए ना
इमाम है
बैठ के सुन रहा था,
आप लोग।
जो बच्चियों के साथ दुराचार
मैंने तो
Gaurav
करते
ऑब्जेक्शन नहीं किया।
Bhatia रुकिए आप भी,
हैं उनका नाम ले।
आपको सच सुन के इतनी तकलीफ क्यों हो
मेरे खुद ऑब्जेक्शन करी ना।
उत्तर प्रदेश के मदरसा
गई
नहीं
में
और इससे आपकी
संगीत रागी, यही
पचपन
मानसिकता पता
आपकी तकलीफ है।
बच्चियां बाहर निकाली गई, वहां का जो इमाम था
चलती है। मैं यही बताना चाहता था आपकी
एक सेकंड Tasleem Rehmani on
वो, वो
मानसिकता क्या है।
स्क्रीन, एक सेकंड।
आपको NRC को लेके घुसपैठियों और शरणार्थियों की
दुराचार कर रहा था, तो क्या सारे इमाम के लिए हम कहे बलात्कारी है?
नहीं,
चिंता नहीं है,
सारे मौलानाओं
नहीं Tasleem Rehmani, एक सेकंड।
आपको हिंदू
Gaurav Bhatia,
को हम बलात्कारी बता दे,
राष्ट्रवाद को ऊपर उठाना है,
आपने अपनी टर्न पे बोल दिया
ये क्या चर्चा कर
इसलिए आप
Gaurav Bhatia, मैं
रहे हैं?
मौलानाओं की पार्टी जैसी
सबको मौका दूंगा।
बड़े
Gaurav Bhatia
संज्ञा
वाहियात आदमी है।
ऑडियो डाउन कर दीजिए, PCR put audio on down.
इस्तेमाल करते हैं। इसलिए आप, आप मुसलमानों का नाम लेके सीधे सीधे मुसलमानों को अभी अभी आपने टारगेट किया और फिर आप कहते हैं हम हिंदू मुसलमान की बात नहीं करते।
Okay, let let me get Tasleem Rehmani. Tasleem Rehmani, आप मुझे बताइए, Tasleem Rehmani, Tasleem Rehmani एक सेकंड, ऐसे तूफान मचा के बहस नहीं होती ना, ऐसे हो हल्ला मचा के बहस नहीं होती ना।
आपने मौलानाओं की पार्टी का जो किसको कह रहे, कौन सी पार्टी है मौलानाओं की?
मेरी बहस ऐसी नहीं है जिसमें आप शोर मचाएंगे और निकल जाएंगे।
ये, ये एक संज्ञा है, ये एक सिंबलाइज करते हैं आप इस तरीके से और मुसलमानों को।
Tasleem Rehmani रुकना पड़ेगा, ऑडियो डाउन करिए। नहीं रुकना पड़ेगा रहमानी साहब, रुकना पड़ेगा, I can't help it ना, आप लगातार बोलते रहेंगे तो कोई फायदा नहीं है। Tasleem Rehmani, आपने जो शब्दों का उच्चारण करा वो गलत था। आपने बोला साधु बलात्कारी, अगर किसी पे आरोप है तो उस पर कार्रवाई हुई है। क्या आसाराम बापू पे कार्रवाई नहीं हुई? क्या राम रहीम पे कार्रवाई नहीं हुई? आप चिन्मयानंद का नाम ले रहे हैं, क्या उन पे कार्रवाई नहीं हुई? आप नाम लेके बात करिए। आपने तमाम साधु को रंग दिया एक ही रंग में, आपने एक धर्म को रंग दिया। ये सोचना पड़ेगा आप लोगों को।
अरे उनसे पूछिए ना, मुझे मालूम है आप बीजेपी के आदमी हैं, इसलिए आपको भी बुरा लगेगा, लेकिन आप Gaurav Bhatia से पूछिए।
नहीं, आपने कैसे बोला कि साधु और बलात्कारी? नहीं, बीजेपी के आदमी छोड़िए सर, साधु बीजेपी के नहीं होते, साधु धर्म के होते हैं और धर्म बड़ा होता है बीजेपी से और कांग्रेस पार्टी से।
अरे मैंने तो कहा कि बीजेपी के साधु गेरवा कपड़े पहन के गेरवा।
नहीं, आपने बोला नहीं, अब जाकिर नायक।
क्या थे?
कपड़ों को बदनाम कर रहे हैं और राजनीति में घुसे हुए होम मिनिस्टर बन रहे हैं, एमएलए बन रहे हैं, एमपी बन रहे हैं, और वो सारे के सारे गेरुआ कपड़े पहने, सबसे ज्यादा खतरनाक वही लोग हैं।
जाकिर नायक कहां है? जाकिर नायक कहां है? आप सारे साधुओं को बलात्कारी बोल देंगे, ये नहीं होगा मेरी बहस के अंदर।
और आपको बुरा लग रहा है, सच्चाइयां बुरी लग रही हैं।
मुझे बुरा लग रहा है आप सारे साधुओं को बलात्कारी कह रहे हैं, मुझे इस बात का बुरा लग रहा है और मैं ऑब्जेक्शन करूंगा इस बात की।
आपको मौलानाओं की पार्टी कहने में कोई तकलीफ पेश नहीं आती, जो गलत है और जो सच्चाई है उसको सुनने में आपको इतनी तकलीफ होती है।
संगीत रागी जब मैं बोलूंगा बोलिएगा आप। सर,
इससे पता चलता है कि NRC को आप किस रंग, किस, किस खतूत पे आप ले जाना चाहते हैं, किन लाइन पे आप NRC बनाना चाहते हैं, इससे पता चलता है।
आपने NRC का, फिर आपने NRC का जामा पहना के बलात्कारी, आप बलात्कारी पर ले गए।
एक्सपोज कर दिया मैंने आपको अभी एक जुमले में।
नहीं, मेरा पॉइंट है आपको NRC, चलिए मैं, मैं बहस को इस डिरेल नहीं होने दूंगा। मैं आपसे बड़ा पॉइंटेड सवाल पूछ रहा हूं, मैंने gaurav bhatia से भी पूछा, आपको क्यों लग रहा है मुसलमान टारगेट हो रहे हैं?
इनको माफी मांगना चाहिए अमीश जी। अब आप, आप प्रतिष्ठित एंकर हैं, इनसे माफी मंगवाइए, वरना इनको नमस्ते बोलिए, डिबेट से निकालिए।
आपको क्यों लग रहा है Tasleem Rehmani मुसलमान टारगेट हो रहे हैं?
मोहन भागवत जी का बयान आपने कोट नहीं किया।
अच्छा, आप टर्म्स भी डिक्टेट करेंगे डिबेट के?
मोहन भागवत जी ने कहा कि हिंदुओं को चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। कैलाश वर्गीय जी का बयान आपने कोट नहीं किया, जिन्होंने कहा कि हिंदुओं को कोई जरूरत नहीं है चिंता करने की, एक भी हिंदू को बाहर नहीं जाने देंगे।
तो आपकी चिंता क्या है
क्या मतलब है इसका?
रहमानी साहब? आपकी चिंता क्या है? आपकी चिंता क्या है?
हमारी चिंता यह है कि जो घुसपैठिए सोलह हजार करोड़ रुपया खर्च हुआ अकेले असम में, जो भारत की कुल ढाई परसेंट की पॉपुलेशन है, ढाई परसेंट पॉपुलेशन के लिए सोलह हजार करोड़ रुपया खर्च हो गया, पांच साल लग गए, हर आदमी कोई डेवलपमेंट नहीं, सिर्फ डॉक्यूमेंट इकट्ठा करने में।
बांग्लादेशी मुसलमान कहां जाएंगे, रोहिंग्या मुसलमान कहां जाएंगे, ये चिंता है आपकी?
और जो लोग कह रहे थे एक करोड़ घुसपैठिए हैं, एक करोड़ ये, ये पार्टी के लोग बोल रहे थे, आज वो उन्नीस लाख निकले, वो भी फॉल्टी है, उसमें से भी, भी आठ
मैं उत्तर देना चाहता हूं अमीश जी।
जी संगीत रागी, मैं अब आपको मौका दूंगा।
दस लाख खत्म हो जाएंगे।
ओके Tasleem Rehmani, let Sangeet Ragi reply ना।
कितने, कितने निकले? एक crore, सत्तर crore, क्या क्या आप लोग नाम लिया करते थे, क्या पाए आप वहां पर?
संगीत रागी your turn, रिस्पॉन्ड. ठीक है संगीत रागी।
देखिए Tasleem Rehmani जी, एक नहीं ऐसे चार डॉक्यूमेंट्स जो चार गवर्नमेंट के रिपोर्ट्स हैं, उन्होंने उन्होंने ये कोट किया है कि एक करोड़ से ज्यादा घुसपैठिए सिर्फ पश्चिम, सिर्फ आसाम के अंदर थे। मैं जनरल सिन्हा की रिपोर्ट को खारिज कर देता हूं, उसे आप मत मानिए, लेकिन उसके पहले भी वहां के मुख्यमंत्री ने वहां के विधान पटल पर एक्सेप्ट किया था। इंद्रजीत।